Namskar dosto, technology smartphone channel में आपका स्वागत है। आज मैं कुछ ऐसे लेटेस्ट mobile phone के बारे में बताऊंगा जो 2022 में लॉन्च हुए हैं। उससे पहले यदि channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारे लेटेस्ट video की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। motorola moto g71।
इसमें 6.4 inch full HD plus AMOLED display दिया गया है जो पंच होल के साथ आता है। इसमें 16 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है, मुझको पसंद नहीं है। मेमोरी कार्ड सपोर्ट होता तो और मज़ा आ जाता। सिंगल स्पीकर दिया गया है, बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। यह एंड्रॉयड 11 के साथ आता है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और डेप्थ 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसमें 5000 एम एच की बैटरी दी गई है, जिसको चार्ज करने के लिए 33 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। अब इसके प्राइस की बात करें तो यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है।
यदि channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट video की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंच सके। अगला फ़ोन है xiaomi 11i।
इसमें 6.67 full H D plus super AMOLED display दिया गया है। डिस्प्ले के प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास दिया गया है। इसमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है। एच डी आर टेन का भी सपोर्ट दिया गया है। 1200 की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसके बैक पैनल में ग्लास के साथ मैट फिनिश दिया गया है। अब इसके prosesar की बात करें तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 prosesar दिया गया है। इसमें गेमिंग काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। इसमें फाइव जी के सेवन बैंड दिए गए हैं। डुअल स्टीरियो स्पीकर, साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर और I R blaster दिया गया है। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट यानी कि दो सिम या एक मेमोरी कार्ड और एक सिम एक साथ लगा सकते हैं। कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो सैमसंग का सेंसर के साथ आता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K full H D video record कर सकते हैं। सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। अब इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें 5160 एम एच की बैटरी दिया गया है। इसको चार्ज करने के लिए 67 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। अब इसके प्राइस की बात करें तो यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है।
अगला फ़ोन है vivo v23। इसमें 6.44 inch full H D plus AMOLED display दिया गया है, जो स्मॉल नॉच के साथ आता है। यह एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। इसका डिस्प्ले बहुत अच्छा दिया गया है। के बैक में मैट फिनिश दिया गया है, जो कलर चेंज करता है, जो इंडिया का पहला ऐसा स्मार्टफोन है जो कलर चेंज करता है। अब इसके prosesar की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity 920 5G processor दिया गया है, जो एंड्रॉयड 12 पर रन करता है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसमें सिर्फ दो सिम का सपोर्ट दिया गया है, मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते। इसमें मोनो स्पीकर दिया गया है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें के बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K full HD video record कर सकते हैं। सेल्फी के लिए डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K full HD video record कर सकते हैं। इसका कैमरा बहुत ज़बरदस्त दिया गया है। अब इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें 4200 एम एच की बैटरी दिया गया है। इसको चार्ज करने के लिए 44 वाट फास्ट चार्जर दिया गया है। यह एट जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का है।
अभी हमने कुछ ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताया जो 2022 में रिसेंटली लॉन्च हुए हैं। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।